प्रमेय दो, किसी त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। उपपत्ति। दिया गया है कि त्रिभुज ABC के कोण क्रमशः कोण एक, कोण दो और कोण तीन है। हमें सिद्ध करना है कि कोण एक धन कोण दो धन कोण तीन बराबर 180 अंश होता है। सिद्ध करने के लिए भुजा BC के समांतर और शीर्ष A से गुजरने वाली रेखा PQ खींचिए। चित्रानुसार। अब रेखा BC और PQ परस्पर समांतर रेखाएँ हैं और AB तथा AC तिर्यक रेखाएँ हैं। चित्र से स्पष्ट है कि कोण चार और कोण दो, कोण पाँच और कोण तीन एकांतर कोणों के युग्म हैं। अतः कोण दो बराबर कोण चार समीकरण एक, कोण तीन बराबर कोण पाँच समीकरण दो। परंतु PAQ एक रेखा है, अतः कोण चार धन कोण एक धन कोण पाँच बराबर 180 अंश। समीकरण तीन। समीकरण तीन में समीकरण एक और दो से क्रमशः कोण चार और कोण पाँच का मान रखने पर कोण दो धन कोण एक धन कोण तीन बराबर 180 अंश, अर्थात कोण एक धन कोण दो धन कोण तीन बराबर 180 अंश। अतः हम कह सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। सोचें और चर्चा करें। दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य? अपने उत्तर कारण सहित बताइए।